हेलो बच्चों, मैं शिक्षा SuccessCDs Education से हम पढ़ रहे हैं कक्षा नौवीं हिंदी की पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग एक का पाठ्यक्रम। आज हम पाठ छः पढ़ने जा रहे हैं। पाठ छः में आपको लेखक स्वामी आनंद जी द्वारा लिखा गया एक लेख दिया गया है, जिसका शीर्षक है Shukra Tare Ke Saman. प्रस्तुत पाठ में लेखक ने गांधी जी के निजी सचिव महादेव भाई देसाई की बेजोड़ प्रतिभा और व्यस्ततम दिनचर्या को प्रस्तुत किया है। लेखक अपने इस रेखा चित्र के नायक के व्यक्तित्व और उसकी ऊर्जा, उनकी लगन और प्रतिभा से अभिभूत हैं। लेखक के अनुसार कोई भी महान व्यक्ति महानतम कार्य तभी कर पाता है जब उसके साथ ऐसे सहयोगी हों जो उनकी तमाम चिंताओं और उलझनों को अपने सिर ले लें। गांधी जी के लिए महादेव भाई और भाई प्यारे लाल जी ऐसे महादेव भाई और भाई प्यारे लाल जी ने किस किस तरह के काम किए, उन्होंने किस तरह से गांधी जी को सहयोग प्रदान किया और गांधी जी के कार्यों में किस तरह से उन्होंने अपना हाथ बटाया। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं। आकाश के तारों में शुक्र की कोई जोड़ नहीं। शुक्र चंद्र का साथी माना गया है। उसकी आभा प्रभा का वर्णन करने में संसार के कवि थके नहीं। आभा प्रभा होता है चमक। लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो आकाश में तारे हैं उसमें जो शुक्र तारा है उसका कोई जोड़ नहीं है, यानी जो शुक्र तारा है वो सबसे अलग है, सबसे अनोखा है और शुक्र तारे को जो है चंद्रमा का साथी माना जाता है। लेखक बताते हैं कि जो शुक्र तारा है उसकी चमक का वर्णन संसार के सभी कवियों ने किया है और जो कवि हैं वो उसकी चमक के बारे में जितना भी बताते हैं वे बार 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 उससे भी ज़्यादा उसके बारे में लिखते जाते हैं, वे थकते नहीं हैं, क्योंकि लेखक बताते हैं कि जो शुक्र तारा है वो बहुत ही बेजोड़ है, उसका कोई जोड़ नहीं है, वो जो है सबसे अलग है। फिर भी नक्षत्र मंडल में कलगी रूप इस तेजस्वी तारे को दुनिया या तो ऐन शाम के समय बड़े सवेरे घंटे दो घंटे से अधिक देख नहीं पाती। नक्षत्र तारामंडल होता है जो तारों का समूह होता है। तो लेखक यहाँ बताते हैं कि जो शुक्र तारा है भले ही उसकी चमक इतनी ज़्यादा है कि वो दूसरे तारों से बिल्कुल अलग दिखाई देता है, फिर भी लेखक यहाँ पर बताते हैं कि तारों के समूहों में जो ये कलगी रूप यानी कलगी कहा जाता है, जो मोर के ऊपर उसका जो मुकुट होता है उसे कलगी कहते हैं, उसी तरह से जो है तारों के समूहों में शुक्र तारे को भी कलगी रूप में कहा गया है। तो लेखक बता, बताते हैं कि कलगी रूप में जो ये तेजस्वी तारा है उसे जो है ये पूरी दुनिया या तो सुबह के समय कुछ घंटों के लिए देख पाती है या शाम के समय जो है केवल घंटे या दो घंटे के लिए ही जो है शुक्र तारे को देख पाती है।
इसी तरह भाई महादेव जी आधुनिक भारत की स्वतंत्रता के उषा काल में अपनी वैसी ही आभा से हमारे आकाश को जगमगाकर देश और दुनिया को मुग्ध करके शुक्र तारे की तरह ही अचानक अस्त हो गए। अब लेखक यहाँ पर भाई महादेव जी की तुलना शुक्र तारे के साथ कर रहे हैं कि जो महादेव भाई जी हैं वो भी आधुनिक भारत की स्वतंत्रता के उषा काल यानी जो सुबह का समय होता है उसमें उसी तरह से चमक कर जो है आकाश में जगमगा कर जो है देश और दुनिया को अपनी ओर मुग्ध करके शुक्र तारे की तरह ही अचानक अस्त हो गए। यानी यहाँ पर लेखक ये बता रहे हैं कि जिस तरह से शुक्र तारा पर लेखक ये बता रहे हैं कि जिस तरह से शुक्र तारा घंटे दो घंटे के लिए दिखाई देता है और उसके बाद अस्त हो जाता है, उसी तरह से भाई महादेव जो हैं वो भी कुछ समय के लिए जो है दुनिया के सामने आए, अपनी चमक उन्होंने दुनिया के सामने रखी, अपनी प्रतिभा से उन्होंने दुनिया को जगमगाया और उसके बाद वे अस्त हो गए, यानी उनका निधन हो गया। सेवा धर्म का पालन करने के लिए इस धरती पर जन्मे स्वर्गीय महादेव देसाई गांधी जी के मंत्री थे। मित्रों के बीच विनोद में अपने को गांधी जी का हमाल कहने में और कभी-कभी अपना परिचय उनके पीर, बावर्ची, भिश्ती, खर के रूप में देने में वे गौरव का अनुभव किया करते थे। विनोद कहा जाता है मजाक को, हमाल कहते हैं बोझ उठाने वाले को जो कुली होता है, और पीर कहते हैं महात्मा को या सिद्ध पुरुष को। बावर्ची कहा जाता है खाना पकाने वाला पकाने वाले को या रसोइये को। भिश्ती कहते हैं मश्क से पानी ढोने वाले व्यक्ति को। खर कहा जाता है गधे को। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि इस धरती पर सेवा धर्म का पालन करने के लिए ही जो है स्वर्गीय महादेव देसाई जी का जन्म हुआ था और महादेव देसाई जी जो हैं वो गांधी जी के मंत्री थे। लेखक बताते हैं कि जो महादेव देसाई हैं वो अपने मित्रों के बीच जो है मजाक में कभी-कभी अपने आप को गांधी जी का बोझ उठाने वाला या गांधी जी का कुली भी अपने आप को कह देते थे। यहाँ तक कि कभी-कभी जो है वो अपना परिचय किसी महात्मा या सिद्ध के रूप में देते थे, कभी गांधी जी के लिए खाना पकाने वाले या गांधी जी के रसोइये के रूप में दे देते थे, कभी वे ये कहते थे कि वो गांधी जी के लिए मश्क से पानी ढोने वाले व्यक्ति हैं, और कभी-कभी तो वो अपने आप को गधे के रूप में भी कह देते थे और ये सब परिचय कह देते थे और ये सब परिचय देने में जो है उन्हें गर्व महसूस होता था।
गांधी जी के लिए वे पुत्र से भी अधिक थे। जब सन 1917 में वे गांधी जी के पास पहुँचे थे, तभी गांधी जी ने उनको तत्काल पहचान लिया और उनके और उनको अपने उत्तराधिकारी का पद सौंप दिया। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि महादेव देसाई जी जो हैं वो गांधी जी के लिए पुत्र से भी अधिक थे। ये लेखक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब सन 1917 में देसाई जी जो हैं गांधी जी के पास आए थे, तभी गांधी जी ने उन्हें पहचान लिया था और उन्हें अपना उत्तराधिकारी पद जो है सौंप दिया था। यानी गांधी जी का जो कारोबार है, गांधी जी ने अपने बाद, अपनी मृत्यु के बाद जो है देसाई जी को उसका उत्तराधिकारी जो है वो घोषित कर दिया था। सन 1919 में जलियांवाला बाग गिरफ़्तार किया गया था। गांधी जी ने उसी समय महादेव भाई को अपना वारिस कहा था। लेखक बताते हैं कि जब सन 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उन दिनों में जो है पंजाब जाते हुए गांधी जी को पलवल स्टेशन पर गिरफ़्तार किया था और गांधी जी ने अपनी गिरफ्तारी के समय जो है महादेव भाई को अपना वारिस कह दिया था, क्योंकि गांधी जी को जो ऐसा लग रहा था कि शायद वे जेल से कभी छूट ना पाएँ और उसके बाद का जो उनका कारोबार है, जो वो चाहते हैं देश को स्वतंत्र करने का जो भार उन पर है, उसका वारिस जो है उन्होंने महादेव भाई को सौंप दिया था। उन्होंने महादेव भाई को अपना वारिस कह दिया था। सन उन्नीस सौ उनतीस में महादेव भाई आसेतु हिमाचल देश के चारों कोनों में समूचे देश के दुलारे बन चुके थे। आसेतु हिमाचल कहा जाता है। सेतुबंद रामेश्वर से हिमाचल तक विस्तृत बन चुके थे। आसेतु हिमाचल कहा जाता है। सेतुबंद रामेश्वर से हिमाचल तक विस्तृत, यानी जो सेतुबंद रामेश्वरम है वहाँ से हिमाचल तक की जो दूरी है। अब यहाँ पर लेखक बताते हैं कि सन उन्नीस सौ उनतीस में जो है महादेव भाई जो हैं वो रामेश्वर से लेके हिमाचल तक देश के चारों कोनों में, यहाँ तक कि समूचे देश के जो है वे दुलारे बन चुके थे। यानी पूरा देश उन्हें जानता था, पूरा देश उन्हें प्यार करता था, पूरा देश उनकी प्रतिभा से वाकिफ हो चुका था। इसी बीच पंजाब में फौजी शासन के कारण जो कहर बरसाया गया था उसका ब्यौरा रोज रोज आने लगा। पंजाब के अधिकतर नेताओं को गिरफ्तार करके फौजी कानून के तहत जन्म कैद की सजाएँ देकर काला पानी भेज दिया गया। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि पंजाब में फौजी शासन के कारण जो है लोगों पर बहुत ज़्यादा ज्यादती की के बारे में रोज़ रोज़ जो है अखबारों में, न्यूज़ में, हर जगह जो है उसके बारे में ही चर्चा की जाती थी। पंजाब के जो अधिकतर नेता लोग थे उन्हें जो है फौजी कानून के तहत जो है गिरफ्तार किया जाता था और सज़ा के तौर पर जो है उन्हें काला पानी की सज़ा दी जाती थी, उन्हें काला पानी भेज दिया जाता था।
लाहौर के मुख्य राष्ट्रीय अंग्रेजी दैनिक पत्र ट्रिब्यून के संपादक श्री कालीनाथ राय को 10 साल की जेल की सजा मिली। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि उन्हीं दौरान जो है लाहौर के मुख्य राष्ट्रीय जो अंग्रेजी दैनिक पत्र है यानी जो ट्रिब्यून है उसके जो संपादक हैं श्री कालीनाथ राय जी, उन्हें जो है फौजी कानून के तहत 10 साल की सज़ा मिली थी। शायद उन्हें ये सज़ा जो है इसलिए मिल रही थी क्योंकि वे जो है सरकार के ज़्यादतों के बारे में जो है अपने अखबार में छाप रहे थे, लोगों के बारे में अवगत करवा रहे थे, इसलिए जो है सरकार ने उन्हें 10 साल की सज़ा सुनाई थी। गांधी जी के सामने जुल्मों और अत्याचारों की कहानियां पेश करने के लिए आने वाले पीड़ितों के दल के दल गाम देवी के मणि भवन में उमड़ते रहते थे। अब लेखक यहाँ बताते हैं कि जो गांधी जी हैं उनके सामने लोग जो हैं अपने ऊपर होने वाले जुल्मों अत्याचारों की कहानियां सुनाने के लिए जो है दल बनाकर आते थे और गाम देवी के जो मणि भवन है जहाँ पर गांधी जी जो है उन सभी के बारे में सुनते थे, वहाँ पर जो है बहुत सारे लोग दल बनाकर आते थे और गांधी जी को अपने ऊपर होने वाले जो जुल्म हैं, अपने ऊपर जो होने वाले अत्याचार हैं उनके बारे में बताते थे ताकि गांधी जी जो हैं उनकी कुछ मदद कर सकें, उन्हें जो है उन जुल्मों और अत्याचारों से छुटकारा दिला सकें। महादेव उनकी बातों की संक्षिप्त टिप्पणियां तैयार करके उनको गांधी जी के सामने पेश करते थे और आने वालों के साथ उनकी रूबरू मुलाकातें भी करवाते थे। रूबरू होता है आमने सामने की। तो लेखक यहाँ बताते हैं कि जो महादेव हैं वो उन सभी जो वहाँ पर आते थे, दल बनाकर लोग आते थे, बहुत सारे लोग आते थे, उनको जो है सभी को गांधी जी के सामने नहीं ले जाया जा सकता था, उनकी कहानियाँ बड़ी बड़ी हो सकती थी, इसलिए जो है जो महादेव हैं वो पहले उन सभी दलों की कहानियाँ सुनते थे, उनके बारे में होने वाले जुल्मों के बारे में सुनते थे और फिर उन जुल्मों को, उनके ऊपर होने वाले जो अत्याचार हैं उनकी जो संक्षिप्त टिप्पणियाँ हैं वो तैयार करते थे और फिर जो है गांधी जी के सामने पेश करते थे ताकि गांधी जी को कम समय लगे और गांधी जी को उनके सारी बातें भी पता चल जाए। और आने वाले जो लोग हैं, ऐसा नहीं था कि महादेव जी उनकी बातें सुनते थे और गांधी जी को बताते थे, वे जो है उन लोगों के सामने जो है गांधी जी को भी लाते थे, यानी गांधी जी के साथ जो है उनकी भी लाते थे, यानी गांधी जी के साथ जो है उनकी आमने सामने मुलाकातें भी करवाते थे ताकि जो आने वाले लोग हैं वो निराश ना हो और उन्हें तसल्ली हो जाए कि उनकी जो बात है वो गांधी जी तक पहुंच गई है और गांधी जी उसके बारे में सोच विचार जरूर करेंगे।
गांधी जी मुंबई के मुख्य राष्ट्रीय अंग्रेजी दैनिक बॉम्बे कार्निकल में इन सब विषयों पर लेख लिखा करते थे। कार्निकल में जगह की तंगी बनी रहती थी। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो लोग आते थे गांधी जी को अपनी समस्याएँ बताते थे, गांधी जी जो है उन समस्याओं के बारे में कुछ विषयों पर लेख लिखा करते थे और वो लेख मुंबई के मुख्य राष्ट्रीय जो अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्र होता है बॉम्बे कार्निकल, उसमें वे ये लेख लिखा करते थे। और जो कार्निकल थे उसमें जगह की तंगी बनी रहती थी क्योंकि उसमें बहुत सारे लेख जो हैं वो लिखे जाते थे। कुछ ही दिनों में कार्निकल लीडर अंग्रेज संपादक हार्नीमैन को सरकार ने देश निकाले की सजा देकर इंग्लैंड भेज दिया। उन दिनों बंबई के तीन नए नेता थे, शंकरलाल बैंकर, उमर सोबानी और जमुनादास द्वारकादास। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो गांधी जी हैं वो कार्निकल में अपने लेख लिखा करते थे और बहुत से दूसरे लोग भी थे जो कार्निकल में लेख भेजा करते थे। और कुछ ही दिनों में जो कार्निकल के जो निडर अंग्रेज संपादक थे हार्नीमैन, उन्हें जो है सरकार ने देश निकाले की सज़ा दे दी और उन्हें इंग्लैंड भेज दिया। उन्हें क्यों भेजा गया था? क्योंकि वे जो है सभी के जो लेख हैं वो अपने दैनिक समाचार पत्र में छाप देते थे। वे ये नहीं देखते थे कि ये जो लेख हैं वो सरकार के विरुद्ध है या नहीं है, वे सच्चाई को जो है वो सबके सामने लाते थे और सरकार को जो है ये पसंद नहीं आया और उन्होंने उन अंग्रेज संपादक हार्नीमैन को जो है देश निकाला दे दिया और उन्हें इंग्लैंड है वो सामने आए थे। वे थे शंकरलाल बैंकर, उमर सोबानी और जमुनादास द्वारकादास। इनमें अंतिम श्रीमती बेसेंट के अनुयायी थे। ये नेता यंग इंडिया नाम का एक अंग्रेजी साप्ताहिक भी निकालते थे, लेकिन उसमें कार्निकल वाले हार्नीमैन ही मुख्य रूप से लिखते थे। अब लेखक बताते हैं कि इसमें जो नेता थे वो श्रीमती बेसेंट के अनुयायी थे और जो ये नेता है वो यंग इंडिया नाम का एक समाचार पत्र जो सप्ताह में आता था उसे निकालते थे। और ये जो साप्ताहिक यंग इंडिया नाम की अंग्रेजी साप्ताहिक निकल निकलती थी उसमें जो है कार्निकल वाले जो हार्नीमैन हैं जिन्हें देश निकाला दिया गया था वे जो है इसमें मुख्य रूप में लिखा करते थे। उनको देश निकाला मिलने के बाद इन लोगों को हर हफ्ते साप्ताहिक के लिए लिखने वालों की कमी रहने लगी। ये तीनों नेता गांधी और उनके सत्याग्रह आंदोलन में मुंबई के बेजोड़ नेता भी थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जब हार्नीमैन को देश निकाला दे दिया गया था उसके बाद जो है इन्हें जो सप्ताह में जो ये पत्रिका निकालते थे उसमें लिखने वालों की कमी होने लगी थी, क्योंकि जो हार्नीमैन थे वो मुख्य रूप में इसमें लिखते थे और जो ये तीन नेता थे वो गांधी जी के बहुत बड़े प्रशंसक थे।
और जो गांधी जी का सत्याग्रह आंदोलन था उसमें ये बम्बई के बेजोड़ नेता थे, यानी वो हर जगह जो है गांधी जी के साथ जुड़े रहते थे, वे गांधी जी से अलग नहीं थे, इसलिए जो है वे गांधी जी के परम प्रशंसक कहलाए जाते थे। इन्होंने गांधी जी से विनती की कि वे यंग इंडिया के संपादक बन जाएं। गांधी जी को तो इसकी सख्त जरूरत थी ही, उन्होंने विनती तुरंत स्वीकार कर ली। अब लेखक बताते हैं कि जब हॉर्नीमैन को जो है बाहर भेज दिया गया, उन्हें देश निकाला दे दिया गया, उसके बाद जो है यंग इंडिया के संपादक नहीं था कोई, तो हॉर्नीमैन को जो है बाहर भेज दिया गया, उन्हें देश निकाला दे दिया गया, उसके बाद जो है यंग इंडिया के संपादक नहीं था कोई, तो इन्होंने जो है जो ये नेता थे उन्होंने गांधी जी से ये प्रार्थना की कि वे यंग इंडिया के संपादक बन जाए। अब गांधी जी को भी इसकी बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत थी, क्योंकि वे अपनी बातों को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, तो उनके पास ये एक ज़रिया था जिसके द्वारा जो है वो अपनी बातों को पहुंचा सकते थे, इसलिए उनको जो है इसकी सख्त ज़रूरत थी। इसलिए जो है उन्होंने इन नेताओं की जो प्रार्थना थी, जो विनती थी, वो तुरंत स्वीकार कर ली और यंग इंडिया के संपादक बन गए। गांधी जी का काम इतना बढ़ गया कि साप्ताहिक पत्र भी कम पड़ने लगा। गांधी जी ने यंग इंडिया को सप्ताह हफ्ते में दो बार प्रकाशित करने का निश्चय किया। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि गांधी जी का काम अब इतना बढ़ गया था कि साप्ताहिक पत्र में भी जो है अब उनके लेख जो है कम पड़ने लगे थे, यानी उन्हें और ज़्यादा लिखना था, लोगों को सामने और ज़्यादा बातें बतानी थी, तो जो साप्ताहिक पत्र था उसमें जो है उनके पास कम हो गया था कि वो ज़्यादा बातें बताना चाहते थे और उसमें जगह कम थी। इसलिए गांधी जी ने जो है यंग इंडिया को हफ्ते में दो बार प्रकाशित करने का निश्चय किया, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो लोगों के साथ रूबरू हो सके, लोगों के साथ जो है ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत जो है अपनी बात लोगों तक पहुंचा सके। इसलिए उन्होंने जो है यंग इंडिया को सप्ताह में दो बार प्रकाशित करने का निश्चय किया। हर रोज का पत्र व्यवहार और मुलाकातें, आम सभाएं आदि कामों के अलावा यंग इंडिया साप्ताहिक को छापने के लेख, टिप्पणियां, पंजाब के मामलों का सार संक्षेप और गांधी जी के लेख, यह सारी सामग्री हम तीन दिनों में तैयार करते। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो लेखक हैं वो हर रोज़ का जो पत्र व्यवहार होता था, जो मुलाकातें होती थी, आम सभाएं होती थी और उसके अलावा यंग इंडिया साप्ताहिक में छापने के जो के जो मामले होते थे उनका जो सार था वो संक्षेप में करना पड़ता था, गांधी जी के जो लेख होते थे, इन सब की जो सामग्री है वो जो है लेखक लेखक और उनके साथी जो हैं तीन दिन में तैयार करते थे। यंग इंडिया के पीछे पीछे नवजीवन भी गांधी जी के पास आया और दोनों साप्ताहिक अहमदाबाद से निकलने लगे। छह महीने के लिए मैं भी साबरमती आश्रम में रहने पहुंचा। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो यंग इंडिया है उसके साथ साथ ही जो है नवजीवन नाम की भी जो पत्रिका थी वो भी जो है गांधी जी के पास आए, यानी वे भी चाहते थे कि गांधी जी उनके लेखों के बारे में उन्हें भी बताएं या अपने लेख जो है उनके लिए भी लिखें। इसलिए जो है वे गांधी जी के पास आए। और जो ये दोनों साप्ताहिक पत्रिकाएँ थी, यंग इंडिया और नवजीवन, वो अहमदाबाद से ही निकलनी शुरू हो गई थी। और छह महीने के लिए लेखक बताते हैं कि वो भी जो है साबरमती आश्रम में रहने के लिए आ गए थे। को डाक में डलवाने की व्यवस्था मेरे जिम्मे रही, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद संपादन सहित दोनों साप्ताहिकों की और छापे खाने की सारी व्यवस्था मेरे जिम्मे आ गई। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि पहले तो शुरू में ग्राहकों का हिसाब किताब करना और साप्ताहिकों को डाक में डालने की ही व्यवस्था जो है लेखक के जिम्मे में रहती थी, लेकिन बाद में कुछ ही दिनों में जब गांधी जी को लगा कि जो लेखक हैं वो भी जो है हर काम बड़ी ज़िम्मेदारी से कर रहे हैं, वो भी सब कुछ अच्छे से कर रहे हैं, तो कुछ ही दिनों में जो है संपादन सहित जो है दोनों साप्ताहिकों की और जो छापे खाने की जितनी भी व्यवस्था थी वो सारी जो है लेखक को ही करनी थी, उनकी जिम्मेवारी लेखक पर आ गई थी। गांधी जी और महादेव का सारा समय देश भ्रमण में बीतने लगा। ये जहाँ भी होते वहाँ से कामों और कार्यक्रमों की भारी भीड़ के बीच भी समय निकालकर लेख लिख समय निकालकर लेख लिखते और भेजते। लेखक बताते हैं कि गांधी जी और महादेव जो है अब पूरे देश में घूमने लगे थे। उनका जो पूरा समय था वो देश में घूमने में ही बीत रहा था। वे जहाँ जहाँ भी जाते थे वहाँ से जो है वे काम के और अपने कार्यक्रम के जो भारी भीड़ थी उसके बीच से भी जो है समय निकालते थे और लेख लिखते थे और उसको जो है लेखक की ओर भेज देते थे ताकि लेखक जो है उन लेखों को साप्ताहिक पत्रिकाओं में छापे और लोगों तक पहुंचाएँ। छापे और लोगों तक पहुंचाएँ। सब प्रांतों के उग्र और उदार देशभक्त, क्रांतिकारी और देश विदेश के धुरंधर लोग, संवाददाता आदि गांधी जी को पत्र लिखते और गांधी जी यंग इंडिया के कॉलमों में उनकी चर्चा किया करते। महादेव गांधी जी की यात्राओं के और प्रतिदिन की उनकी गतिविधियों के साप्ताहिक विवरण भेजा करते। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि सब प्रांतों के उग्र और उदार जो देशभक्त थे, क्रांतिकारी थे, देश विदेश के जो धुरंधर लोग थे, जो संवाददाता थे, वो जो है गांधी जी को पत्र लिखते थे और जो गांधी जी हैं वो यंग इंडिया के कॉलमों में इसकी चर्चा किया करते थे और देश के लोगों तक पहुंचाया करते थे। महादेव गांधी जी की जितनी भी यात्राएँ होती थी और प्रतिदिन के उनकी जितनी भी गतिविधियाँ होती थी, जो जो वे काम करते थे, उनका साप्ताहिक विवरण जो है वो लेखक को भेजा करते थे ताकि वे जो है उनको प्रकाशित कर सकें। इसके उनको प्रकाशित कर सकें।
इसके अलावा महादेव देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्र जो आंखों में तेल डालकर गांधी जी की प्रतिदिन की गतिविधियों को देखा करते थे और उन पर बार बार टीका टिप्पणी करते रहते थे, उनको आड़े हाथ लेने वाले लेख भी समय समय पर लिखा करते थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो महादेव हैं वो देश विदेश के जितने भी जो प्रसिद्ध समाचार पत्र थे, जो गांधी जी को देखा करते थे, जो उनकी प्रतिदिन की गतिविधियों पर नज़र रखते थे, उनकी सारी जो गतिविधियां हैं उनको बार बार उन पर टीका टिप्पणी कर क्या करते थे, उनको जो है आड़े हाथ लेने वाले लेख भी जो है वो समय समय पर लिखा करते थे। यानी जो महादेव हैं वो गांधी जी के जो ऑपोजिट बोला करते थे उनको भी जो है कड़ा जवाब देते थे और उनके ऊपर भी लेख लिखा करते थे। बेजोड़ कॉलम भरपूर समाचार पत्रों की परंपराओं को अपनाकर चलने का गांधी जी का आग्रह और कट्टर से कट्टर विरोधियों के साथ भी पूरी पूरी सत्यनिष्ठा में से उत्पन्न होने वाली विनय विवेक युक्त विवाद करने की गांधी जी की तालीम, इन सब गुणों ने तीव्र मतभेदों और विरोधी प्रचार के बीच भी देश विदेश के सारे समाचार पत्रों की दुनिया में और एंग्लो इंडियन समाचार पत्रों के बीच की व्यक्तिगत रूप से एमडी को सबका लाडला बना दिया था। अब यहाँ पर लेखक ने एमडी जो है वो महादेव देसाई के लिए कहा है और लेखक यहाँ पर बताते हैं कि बहुत सारी चीज़ें थी जिन्होंने जो है महादेव देसाई को सबका लाडला बना दिया था, यानी सब जो है उनकी प्रतिभा के कायल हो गए थे, सभी जो है उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। इसमें जो है बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे बेजोड़ कॉलम हो गए, भरपूर चौकसाई हो गई, यानी ऊंचे से ऊंचे जो ब्रिटिश समाचार पत्र थे आकर जो गांधी जी चलते थे, कट्टर से कट्टर विरोधियों के साथ भी पूरी सत्यानिष्ठा से जो है उनके विवादों पर जो है टिप्पणियां क्या करना, इन सभी चीज़ों ने जो है महादेव देसाई को बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध कर दिया था। गांधी जी के पास आने के पहले अपनी विद्यार्थी अवस्था में महादेव ने सरकार के अनुवाद विभाग में नौकरी की थी। नरहरि भाई उनके जिगरी दोस्त थे। जिगरी दोस्त होता है घनिष्ठ मित्र यानी पक्के दोस्त। अब गांधी जी के पास आने से पहले महादेव देसाई जी जो हैं वो अपनी विद्यार्थी जो अवस्था थी, यानी जब वो स्टूडेंट थे तो तो उन्होंने जो है सरकार के अनुवाद विभाग में भी नौकरी की थी। जो नरहरि जी हैं वो उनके घनिष्ठ मित्र बन गए थे, वो उनके पक्के दोस्त बन गए थे। दोनों एक साथ वकालत पढ़े थे। दोनों ने अहमदाबाद में वकालत भी साथ साथ ही शुरू की थी। इस पेशे में आमतौर पर स्याह को सफ़ेद होता है। साहित्य और संस्कार के साथ इसका कोई संबंध नहीं रहता।
अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि महादेव और नरहरि जी जो हैं, दोनों ने वकालत पढ़ी थी और दोनों ने अहमदाबाद में एक साथ ही वकालत भी शुरू की थी। अब लेखक यहाँ पर ये भी साफ करते हैं, जो वकालत का काम है वो झूठ को सही और सही को झूठ करने का काम है और साहित्य और संस्कार का जो है वकालत से दूर दूर का कोई संबंध नहीं होता। यानी वकालत एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर झूठ को सच साबित किया जा सकता है और सच को झूठ साबित कर दिया जाता है। लेकिन इन दोनों ने तो उसी समय से टैगोर, शरद चंद्र आदि के साहित्य को उल्टना पुलटना शुरू कर दिया था। चित्रगंधा कच देवयानी की कथा पर टैगोर द्वारा रचित विदाई का अभिशाप शीर्षक नाटिका, शरद बाबू की कहानियाँ आदि अनुवाद उस समय की उनकी साहित्य गतिविधियों की देन है। पर बताते हैं कि जो ये दोनों हैं, यानी जो महादेव और नरहरि जी हैं, भले ही वकालत का साहित्य और संस्कार से दूर दूर तक कोई संबंध नहीं होता, लेकिन ये जो दो हैं उन्होंने उसी समय यानी अपनी वकालत के समय ही टैगोर और शरद चंद्र आदि के साहित्य को उल्टना पुलटना शुरू कर दिया था, यानी उन्हें पढ़ना शुरू कर दिया था। चित्रगंधा कच देवयानी की कथा पर जो टैगोर ने विदाई का अभिशाप नामक जो एक नाटिका रची है, शरद बाबू की जो कहानियां हैं, ये सभी जो अनुवाद उस समय थे वो जो है साहित्य गतिविधियों की देन है और ये सारी चीज़ें जो है ये दोनों पढ़ा करते थे। भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था। वायसराय के नाम जाने वाले गांधी जी के पत्र हमेशा महादेव की लिखावट में जाते थे। उन पत्रों को देख देख कर दिल्ली और शिमला में बैठे वायसराय लंबी सांस उसांस लेते रहते थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो महादेव के अक्षरों का कोई सानी नहीं था, यानी वो बहुत ज़्यादा सुंदर लेख लिखा करते थे, उनकी जो राइटिंग थी वो बहुत ही सुंदर थी। तो जो वायसराय के नाम गांधी जी के पत्र जाते थे वो हमेशा महादेव जी लिखा करते थे और उन पत्रों की जो लिखावट होती थी उसे देख देख कर जो दिल्ली और शिमला में वायसराय बैठे होते थे वो लंबी लंबी साँसें भरते रहते थे, यानी वो ये सोचा करते थे कि ये लिखने वाला कौन है, यानी वो उन्हें जो है उनकी लिखावट बहुत ज़्यादा पसंद आती थी। भले ही उन दिनों ब्रिटिश सल्तनत पर कहीं सूरज ना डूबता हो, लेकिन उस सल्तनत के छोटे बादशाह को भी गांधी जी के सेक्रेटरी के समान खुशनवीश कहाँ मिलता था। खुशनवीश होता है सुंदर अक्षर लिखने वाला लेखक। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि भले ही वो दिन ऐसे थे वहाँ पर ब्रिटिश सल्तनत का जो है कहीं भी सूरज डूबता हुआ दिखाई नहीं देता था, यानी जो ब्रिटिश सल्तनत थी वो बहुत ज़्यादा अच्छे मुकाम पर थी, वह दिखाई नहीं देता था, यानी जो ब्रिटिश सल्तनत थी वो बहुत ज़्यादा अच्छे मुकाम पर थी भारत में उस वक्त, यानी उसने भारत पर पूरी तरह से कब्जा किया हुआ था। लेकिन उस इतनी बड़ी सल्तनत के जो छोटे बादशाह थे उनको भी जो है गांधी जी के जो सेक्रेटरी हैं, यानी जो महादेव जी हैं, उनकी तरह कोई भी सुंदर लिखने वाला जो लेखक होता है, जो उनके द्वारा पत्र लिखता था, वो कहाँ मिलता था। यानी वो जो वायसराय हैं, वो जो बादशाह कहे गए हैं सल्तनत के, ब्रिटिश सल्तनत के, उनके पास भी महादेव जैसे लिखने वाला कोई भी नहीं था। यानी वो जहाँ भी ढूंढते, लेकिन महादेव जी की जो राइटिंग थी वो इतनी ज़्यादा सुंदर थी कि उनकी तरह लिखने वाला उन्हें कहीं भी नहीं मिलता था। बड़े बड़े सिविलियन और गवर्नर कहा करते थे कि सारी ब्रिटिश सर्विसों में महादेव के समान अक्षर लिखने वाला कहीं खोजने पर भी नहीं मिलता था। पढ़ने वाले को मंत्रमुग्ध करने वाला शुद्ध सुंदर लेखन। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो बड़े बड़े सिविलियन थे, गवर्नर थे, वो हमेशा ये कहा करते थे कि जो सारी ब्रिटिश सर्विस है, यानी जितने भी भारत में ब्रिटिश लोग हैं, वे जो हैं महादेव के समान सुंदर अक्षर नहीं लिख सकते हैं। उनकी तरह जो है किसी को भी ढूंढा नहीं जा सकता है, क्योंकि महादेव जी जो हैं वो बहुत ज़्यादा सुंदर अक्षर लिखा करते थे। जो पढ़ने वाला होता था वो पहले ही जो है उनके सुंदर और शुद्ध लेख को देखकर ही मंत्रमुग्ध हो जाता था, यानी वो उन्हें बिना पढ़े ही उसे देखकर उन्हें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था। महादेव के हाथों के लिखे गए लेख, टिप्पणियां, पत्र, गांधी जी के व्याख्यान, प्रार्थना, प्रवचन, मुलाकातें, वार्तालापों पर लिखी गई टिप्पणियां, सब कुछ फुल स्केप चौथाई आकार वाली मोटी अभ्यास पुस्तकों में लंबी लिखावट के साथ जेट की सी गति से लिखा जाता था। जानते नहीं थे। व्याख्यान होता है भाषण और फुल स्केप होता है कागज का एक बड़ा आकार और चौथाई होता है चौथा भाग। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो महादेव जी हैं उनके हाथों के लिखे गए जो लेख होते थे, टिप्पणियाँ होती थी, पत्र होते थे, या गांधी जी के कोई भाषण होते थे, या कोई प्रार्थना प्रवचन होता था, किसी की मुलाकातों के बारे में वो कुछ लिखते थे, या वार्तालाप जो होती थी, जो बातें होती थी उस पर जो टिप्पणियाँ की जाती थी उन्हें लिखते थे। ये जो सारी चीज़ें हैं वो एक बड़े आकार के कागज़ के चौथे भाग पर जो मोटी हो, अभ्यास पुस्तिका होती थी, जो मोटी अभ्यास जो नोटबुक होती थी, उसमें जो है लंबी लिखावट के साथ वो बहुत ज़्यादा तेज़ गति से लिखते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा सुंदर लिखते थे। उन्हें जो है शॉर्ट हैंड नहीं मालूम था, यानी वो शॉर्टकट नहीं मारते थे, वो पूरे का पूरा लिखते थे, वो बहुत ज़्यादा स्पीड से लिखते थे, लेकिन उनकी जो लिखावट थी, उनकी जो राइटिंग थी वो फिर भी उतनी ही सुंदर रहती थी जितनी वो स्लो स्पीड में लिखा करते थे।
बड़े बड़े देश विदेशी राजपुरुष, राजनीतिज्ञ, देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्रों के प्रतिनिधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के संचालक, पादरी, ग्रंथकार आदि गांधी जी से मिलने के लिए आते थे। ये लोग खुद या उनके साथी संगी भी गांधी जी के साथ बातचीत को शॉर्ट हैंड में लिखा करते थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि देश विदेश से जो है बहुत सारे राजपुरुष हो गए, राजनीतिज्ञ हो गए या समाचार पत्र के जो प्रतिनिधि होते हैं वो हो गए, पादरी, ग्रंथकार, बहुत सारे लोग जो हैं जो भी गांधी जी से मिलने आते थे वो लोग या तो खुद या उनके साथ कोई दूसरा उनका सेक्रेटरी होता था या उनका कोई संगी साथी होता था, जो भी गांधी जी से उनकी बातचीत होती थी वो शॉर्ट हैंड में लिखा करते थे। यानी यहाँ पर लेखक ये बताना चाह रहे हैं कि जितने भी लोग होते थे वो सभी दूसरे शॉर्ट हैंड में लिखते थे, शॉर्टकट में लिखते थे, लेकिन जो महादेव जी हैं वो पूरी की पूरी जो बातें हैं वो डिटेल में लिखते थे, जेट की स्पीड से लिखते थे, बहुत ज़्यादा स्पीड में लिखते थे, लेकिन उनकी जो राइटिंग है वो फिर भी वैसी ही रहती थी जैसी जैसी वे आराम से लिखने पर लिखा करते थे। महादेव एक कोने में बैठे बैठे अपनी लंबी लिखावट में सारी चर्चा को लिखते रहते थे। मुलाकात के लिए आए हुए लोग अपनी मुकाम पर जाकर सारी बातचीत को टाइप करके जब उसे गांधी जी के पास ओके करवाने के लिए पहुंचते तो भले ही उसमें कुछ भूलें या कमियां खामियां मिल जाए, लेकिन महादेव की डायरी में या नोट वाही में मजाल है कि कौमा मात्र की भी भूल मिल जाए। अब यहाँ पर लेखक बताते हैं कि जो महादेव जी हैं वो एक कोने में बैठे बैठे अपनी लंबी लिखावट में सारी चर्चा लिखा करते थे, यानी जितने भी लोग आते थे वो जो है शॉर्टकट में लिखते थे, लेकिन महादेव जो हैं वो लंबी लंबी बात थे, वो कहीं पर भी शॉर्टकट नहीं मारते थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो मुलाकात में आए हुए लोग होते हैं वो जब अपने जगह पर जाते थे और जब वो पूरी बातचीत को पूरी तरह से टाइप करते थे, अपने वो जो उन्होंने शॉर्टकट में नोट्स बनाए होते थे उसके आधार पर जब वो पूरा लिख लेते थे, उसके बाद ओके करने के लिए जब गांधी जी के पास पहुंचते थे तो भले ही गांधी जी उसमें बहुत सारी कमियां निकाल सकते थे, लेकिन जब महादेव जी ओके करवाने के लिए अपने कोई लेख गांधी जी को भेजते थे तो मजाल है उसमें कॉमा तक की भी गलती नहीं होती थी, कॉमा तक की भी भूल जो है वो महादेव नहीं करते थे, जबकि वो शॉर्टकट मारते ही नहीं थे, पूरी की पूरी बातचीत लिखते थे, फिर भी कोई गलती नहीं करते थे। गांधी जी कहते, महादेव के लिखे नोट के साथ थोड़ा मिलान कर लेना था ना, और लोग दांतों उंगली दबाकर रह जाते। अब गांधी जी हमेशा कहते थे जब भी कोई साथ थोड़ा मिलान कर लेना था ना, और लोग दांतों उंगली दबाकर रह जाते।
अब गांधी जी हमेशा कहते थे, जब भी कोई उनके पास कोई लेख ओके करवाने के लिए आता था, कोई दिखाने के लिए आता था कि उन्होंने सही लिखा है या नहीं लिखा है, तो गांधी जी जो है उनसे हमेशा कहते थे कि तुम्हें जाकर जो है महादेव के लेखों के नोट से मिलान कर लेना चाहिए था, यानी तुम्हें आने से पहले उनसे पूछना चाहिए था, उनके नोट्स देखने चाहिए थे, जो उन्होंने लिखा है उसके साथ अपने नोट्स का जो है मिलान करना चाहिए था। और जो लोग होते थे वो दांतों उंगली दबाकर रह जाते थे, यानी वो कुछ भी नहीं कह पाते थे, क्योंकि बात तो सही थी कि महादेव जी एक कौमा तक की गलती नहीं करते थे, तो पहले उनसे जाकर देख लेना चाहिए था ताकि गांधी जी का टाइम वेस्ट नहीं होता। लुई फिशर और गुंथर के समान धुरंधर लेखक अपनी टिप्पणियों का मिलान महादेव की टिप्पणियों के साथ करके उसे सुधारे बिना गांधी जी के पास ले जाने में हिचकिचाते थे। फिशर और गुंथर के समान जो धुरंधर लेखक हैं उनकी बात कर रहे हैं कि वो भी जो है अपनी टिप्पणियों का मिलान जो है महादेव की टिप्पणियों के साथ पहले करते थे गांधी जी के पास ले जाने से पहले, क्योंकि उन्हें मालूम होता था कि महादेव जी ने जो है कोई भी गलती नहीं की होगी और गांधी जी के पास अगर वे अपने टिप्पणियां पहले ले जाएंगे तो हो सकता है उनकी गलतियां निकल जाएं और उनका जो धुरंधर लेखक का जो खिताब है वो धुंधला पड़ जाएगा। इस वजह से वो पहले अपनी टिप्पणियों का महादेव की टिप्पणियों के साथ जो है मिलान कर लेते थे ताकि उनमें कोई गलतियां ना निकले। साहित्यिक पुस्तकों की तरह ही महादेव वर्तमान राजनीतिक प्रवाहों और घटनाओं से संबंधित अद्यतन जानकारी वाली पुस्तकें ही पढ़ते रहते थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि साहित्यिक पुस्तकों को पढ़ने के साथ साथ जो महादेव हैं वो वर्तमान राजनीतिक जो प्रवाह हैं, घटनाएं हैं, उससे संबंधित जानकारी देने वाली जो पुस्तकें महादेव हैं वो साहित्य के साथ साथ जो है सभी घटनाओं की जानकारी भी रखते थे। हिंदुस्तान से संबंधित देश विदेश की ताज़ी से ताज़ी राजनीतिक गतिविधियों और चर्चाओं की नई से नई जानकारी उनके पास मिल सकती थी। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि महादेव जी के पास हर तरह की, यानी देश विदेश में ताज़ी से ताज़ी जो राजनीतिक गतिविधियां होती थी, चर्चाएं होती थी, उसकी नई से नई जो जानकारियां हैं वो महादेव के पास मिल जाती थी, यानी जाती थी, यानी उन्हें जो है किसी समाचार पत्र को पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती थी, उन्हें जो है किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं होती थी। अगर आपको कोई भी राजनीतिक गतिविधियों के बारे में पूछना है, नई जानकारी लेनी है, तो आप महादेव जी से पूछ सकते थे उस समय, क्योंकि उन्हें जो है हर तरह की जानकारी, नई से नई जानकारी जो है पता रहती थी, क्योंकि वे ऐसी किताबें पढ़ा करते थे। सभाओं में, कमेटियों की बैठकों में और दौड़ती रेलगाड़ियों के डिब्बे में ऊपर की बर्थ पर बैठकर ठूस ठूस कर भरे अपने बड़े बड़े झोलों में रखे ताज़े से ताज़े समाचार पत्र, मासिक पत्र और पुस्तकें वे पढ़ते रहते अथवा यंग इंडिया और नवजीवन के लिए लेख लिखते रहते। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो महादेव जी हैं वो कभी भी फ्री नहीं बैठते थे, वो कभी भी बेले नहीं होते थे। वे या जब भी सभाएँ होती थी, कमेटियों की बैठकें होती थी, या फिर दौड़ती हुई जो है कभी समाचार पत्र पढ़ रहे होते थे, कभी मासिक पत्र पढ़ रहे होते थे, कभी कोई पुस्तकें पढ़ रहे हैं, कभी यंग इंडिया या नवजीवन के लिए लेख लिख रहे हैं, यानी वो कभी भी अपना समय बर्बाद नहीं करते थे। उन्हें जब भी समय लगता था वे जो है अपना कोई ना कोई काम निपटा ही रहे होते थे। लगातार चलने वाली यात्राओं, हर स्टेशन पर दर्शन के लिए इकट्ठा हुई जनता के विशाल समुदायों, सभाओं, मुलाकातों, बैठकों, चर्चाओं और बातचीतों के बीच वे स्वयं कब खाते, कब नहाते, कब सोते, कब अपनी हँसते रिफा करते, किसी को इसका कोई पता नहीं चल पाता। अब लेखक यहाँ पर कहते हैं कि जो महादेव जी हैं वो इतने बिज़ी रहते थे कि वे हमेशा यात्राओं में ही होते थे। हर स्टेशन पर जो दर्शन के लिए लोग आए हुए होते थे, उनके विशाल समुदाय होते थे, सभाएँ होती थी, मुलाकातें होती थी, बैठकें होती थी। वे कब जो है इन सब के बीच अपने लिए समय निकालते थे ये किसी को पता नहीं चलता था। वे कब खाते थे, कब नहाते थे, कब सोते थे, कब जो है प्रार्थना करते थे, किसी को इस बारे में पता नहीं चलता था। उन्हें जब भी कोई देखता था तो कोई ना कोई वे काम करते ही रहते थे। वे एक घंटे में चार घंटे का काम निपटा देते। काम में रात और दिन के बीच कोई फर्क शायद ही कभी रहता हो। वे सूत भी बहुत सुंदर काटते थे। अपनी इतनी सारी व्यवस्थाओं के बीच भी वे काटना कभी चूकते नहीं थे। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि महादेव जी इतने निपुण थे कामों में कि वे एक घंटे में चार घंटे का काम निपटा देते थे। यानी जहाँ एक व्यक्ति को किसी काम करने में चार घंटे लग जाते थे, महादेव जी उसी काम को जो है चार घंटे के बजाय एक घंटे में ही निपटा देते थे। वो इतने फास्ट थे और उनके लिए काम के लिए रात दिन का कोई फर्क नहीं था। उन्हें जब भी फास्ट थे और उनके लिए काम के लिए रात दिन का कोई फर्क नहीं था। उन्हें जब भी कोई काम दिया जाता था वे रात दिन नहीं देखते थे, वे कभी भी उस काम को कर देते थे। और इनके बीच में जो है लेखक ये भी बताते हैं कि जो सूत काटते थे वो बहुत ज़्यादा सुंदर काटते थे और अपनी इतनी सारी व्यवस्थाओं के बीच में जो है वे कभी भी सूत काटना नहीं भूलते थे, यानी वो हमेशा सूत भी काटा करते थे। बिहार और उत्तर प्रदेश के हजारों मील लंबे मैदान गंगा, यमुना और दूसरी नदियों के परम उपकारी सोने की कीमत वाले गाद से बने हैं। गाद कहा जाता है गाड़ी चीज या कीचड़ को। अब लेखक बताते हैं कि जो बिहार और उत्तर प्रदेश के हजारों मील लंबे मैदान हैं, गंगा, यमुना और दूसरी नदियों के आसपास जो मैदान है वो बहुत ज़्यादा उपकारी है, सोने की कीमत वाले जो कीचड़ हैं उससे बने हुए। कोस चल लीजिए, रास्ते में सुपारी फोड़ने लायक एक पत्थर भी नहीं मिलेगा। कहीं भी इसी तरह महादेव के संपर्क में आने वाले किसी को भी ठेस या ठोकर की बात तो दूर रही, खुरदरी मिट्टी या कंकड़ भी कभी चुभती नहीं थी। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जैसे गंगा, यमुना और दूसरी नदियों के किनारे जो कीचड़ है जहाँ पर पत्थर तक नहीं मिलता है, उसी तरह से जो है आप वहाँ पर सौ सौ कोस चल लीजिए, आपको रास्ते में सुपारी फोड़ने लायक एक पत्थर भी नहीं मिलेगा। ये लेखक जो है एक उदाहरण दे रहे हैं महादेव जी के व्यवहार का कि उसी तरह जो महादेव हैं उनके संपर्क में जो है जब भी कोई आता था तो उसे जो है कभी भी किसी तरह की ठेस नहीं पहुंचती थी, वो किसी तरह का उसे बुरा शब्द नहीं कहते थे और दूर दूर तक भी जो है उस व्यक्ति को कभी भी उसके मन में एक छोटी सी खुरदुरी मिट्टी होती है, उसमें एक छोटी सी खुरदुरी मिट्टी होती है, उसकी जो आपको ठेस पहुंचती है, उतनी सी छोटी सी ठेस भी जो है कभी किसी को नहीं पहुंची थी। यानी लेखक यहाँ पर महादेव जी के बारे में बताते हैं कि उनके अंदर एक खूबी ये थी कि उनका व्यवहार सबके लिए बहुत ज़्यादा नर्म था। उनकी निर्मल प्रतिभा उनके संपर्क में आने वाले व्यक्ति को चंद्र शुक्र की प्रभा के साथ दूधों नहा देती थी। उसमें सराबोर होने वाले मन से उनकी इस मोहनी का नशा कई कई दिन तक उतरता ना था। सराबोर होता है डूबा हुआ। अब लेखक यहाँ पर कहते हैं कि जो महादेव जी हैं उनकी जो प्रतिभा है, उनकी जो छाप है, जो व्यक्तित्व है, वो इतना ज़्यादा शुद्ध था, इतना ज़्यादा निर्मल था कि उसके संपर्क में जो भी व्यक्ति आता था वो चंद्रमा और शुक्र की चमक की तरह जो है दूध से भी संपर्क में आता था, वो भी उनकी तरह ही व्यवहार करने लग जाता था। और लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो भी व्यक्ति महादेव के संपर्क में आते थे वो उनकी प्रतिभा से इतना ज़्यादा प्रभावित हो जाते थे कि कई कई दिन तक जो है वो महादेव के बारे में ही चर्चा किया करते थे। महादेव का समूचा जीवन और उनके सारे कामकाज गांधी जी के साथ एक रूप होकर इस तरह गुंथ गए थे कि गांधी जी से अलग करके अकेले उनकी कोई कल्पना ही नहीं की जा सकती थी। अब लेखक यहाँ पर ये बताते हैं कि गांधी जी और जो महादेव जी हैं वो दोनों एक साथ इतने इन्वॉल्व हो गए थे, यानी वो एक साथ इतने सारे काम करते थे कि अब जो है उन दोनों को अलग-अलग नहीं देखा जा सकता था, यानी ये कल्पना भी नहीं की जा सकती थी कि जो महादेव जी हैं वो गांधी जी से अलग रहते हों, यानी दोनों जो है हमेशा इकट्ठे रहते थे।
कामकाज की कामकाज की अनवरत व्यवस्थाओं के बीच कोई कल्पना भी ना कर सके, इस तरह समय निकालकर लिखी गई दिन प्रतिदिन की उनकी डायरी की वे अनगिनत अभ्यास पुस्तकें आज भी मौजूद हैं। अनवरत होता है लगातार और अनगिनत होता है जिसे गिना ना जा सके। अब लेखक यहाँ पर कहते हैं कि इतने सारे कामकाजों के बीच में भी जो है, लगातार व्यवस्थाओं के बीच में भी जो है, कोई कल्पना तक नहीं कर सकता था कि जो महादेव जी हैं वो हमेशा निरंतर जो है अपनी एक निजी डायरी लिखा करते थे और उसकी जो अभ्यास पुस्तकें हैं वो आज तक मौजूद हैं, यानी उन्हें जो है प्रकाशित किया गया बाद में कि जो महादेव जी हैं वो किस तरह से अपनी दैनिक डायरी लिखा करते थे। प्रथम श्रेणी की शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा और मनोहारी लेखन शैली की ईश्वरीय देन महादेव को मिली थी। अब लेखक यहाँ पर कहते आवट है वो बहुत ज़्यादा सुंदर थी, उनके जो संस्कार हैं, जो भाषा है वो इतनी ज़्यादा सुंदर थी, वो एक ईश्वरीय देन ही थी। यानी इस तरह जो है गॉड गिफ्ट ही होता है जो इस तरह से लिख सकें, जो इस तरह से लोगों को जो है अपनी ओर आकृष्ट कर सकें। यद्यपि गांधी जी के पास पहुँचने के बाद घमासान लड़ाइयों, आंदोलनों और समाचार पत्रों की चर्चाओं के भीड़ भरे प्रसंगों के बीच केवल साहित्यिक गतिविधियों के लिए उन्हें कभी समय नहीं मिला, फिर भी गांधी जी की आत्मकथा सत्य के प्रयोग का अंग्रेजी अनुवाद उन्होंने किया। वे नवजीवन में प्रकाशित होने वाली मूल गुजराती की तरह हर हफ्ते यंग इंडिया में छाप छपता रहा। बाद में पुस्तक के रूप में उनके अनगिनत संस्करण सारी दुनिया के देशों में प्रकाशित हुए और बिके। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि गांधी जी के साथ जो है इतनी सारी चीज़ों में बताते हैं कि गांधी जी के साथ जो है इतनी सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होने के बाद उनकी लड़ाइयों, आंदोलनों और समाचार पत्रों की चर्चाओं, उनकी भाषणों के व्याख्यान करने में, यानी वो बहुत सारी चीज़ों में इतने ज़्यादा उलझ गए थे कि उन्हें जो है साहित्यिक गतिविधियों के लिए कभी समय नहीं मिला। लेकिन उसके बावजूद भी लेखक बताते हैं कि उन्होंने गांधी जी की जो आत्मकथा है सत्य के प्रयोग, उसका अंग्रेजी अनुवाद उन्होंने किया था, जो नवजीवन में हमेशा जो है प्रकाशित होता था हर हफ्ते। यंग इंडिया में भी जो है वो छपता रहता था और बाद में जो है एक पुस्तक के रूप में जो है उसके बहुत सारे संस्करण निकाले गए जो पूरी दुनिया में प्रकाशित हुए और बिके, जिन्हें बाद में लोगों ने बड़े अच्छे से पढ़ा। सन 1934 या 1935 में गांधी जी वर्धा के महिला आश्रम में और मगनवाड़ी में रहने के बाद अचानक मगनवाड़ी से चल अचानक मगनवाड़ी से चलकर गांव की सरहद पर एक पेड़ के नीचे जा बैठे।
अब लेखक बताते हैं कि सन 1934 या 35 की बात होगी, जब गांधी जी जो है वर्धा के महिला आश्रम में और मगनवाड़ी में रहने के बाद अचानक से जो है चल पड़े और गांव की सरहद पर जो है एक पेड़ के नीचे बैठ गए। उसके बाद वहां एक दो झोंपड़े बने और फिर धीरे धीरे मकान बनकर तैयार हुए। तब तक महादेव भाई, दुर्गा बहन और चिरन और नारायण के साथ मगनवाड़ी में रहे। वहीं से मैं वहीं से वे वर्धा की असह्य गर्मी में रोज सुबह पैदल चलकर सेवाग्राम पहुंचते थे। असह्य होता है जो सहन ना की जा सके। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जहाँ पर वे बैठे थे उसके बाद वहाँ पर उस पेड़ के नीचे जो है एक तो झोंपड़े बने और फिर जो है आस हुए। तब तक जो है जब तक ये सब चीज़ें नहीं हुई, जब तक मकान बनकर तैयार नहीं हुए, तब तक महादेव भाई और दुर्गा बहन जो है नारायण के साथ जो है मगनवाड़ी में ही रहे और वहीं से जो है वर्धा की जो सहन ना की जाने वाली गर्मी है उसमें रोज सुबह पैदल चलकर जो है सेवाग्राम पहुंचते थे, जहां पर जो है वे झोंपड़ियां और मकान बनकर तैयार हुए थे। वहां दिन भर काम करके शाम को वापस पैदल आते थे। आते जाते पूरे ग्यारह मील चलते थे। रोज रोज का यह सिलसिला लंबे समय तक चला। कुल मिलाकर इसका जो प्रतिकूल प्रभाव पड़ा, उनकी अकाल मृत्यु के कारणों में वह एक कारण माना जा सकता है। अब सिलसिला कहा जाता है क्रम को। लेखक बताते हैं कि सेवाग्राम में जो है दिन भर काम करने के बाद शाम को जो है वे वापस लौट आते थे और आते जाते जो है पूरे ग्यारह मील वे चलते थे और समय तक चलता रहा, क्योंकि मकान बनने में वहां पर काफी समय लग गया था। तब तक जो है वो इसी तरह से आते जाते रहते थे। कुल मिलाकर जो है उनका ये प्रतिकूल प्रभाव पड़ा कि जो उनकी अकाल मृत्यु हुई, यानी अचानक से जो है उनकी जो मृत्यु हुई, उनके कारणों में से एक कारण ये माना गया कि वे रोज जो है इस तरह से पैदल आते जाते रहते थे, वो भी ग्यारह मील। इस मौत का घाव गांधी जी के दिल में उनके जीते जी बना ही रहा। वे भ्रातृहरि के भजन की यह पंक्ति हमेशा दोहराते रहे। ऐरे जख्म जागे नहीं जशे, यह घाव कभी योग से भरा नहीं। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि जो महादेव जी हैं उनकी मौत का जो घाव था, उनकी मौत का जो दर्द था, वो गांधी वो गांधी जी के दिल से उनके जीते जी नहीं गया। यानी जब तक गांधी जी जिए महादेव जी की मौत का जो घाव था वो गांधी जी घाव था वो गांधी जी के साथ रहा। लेखक बताते हैं कि जो गांधी जी हैं वो भ्रातृहरि के एक भजन की पंक्ति हमेशा दोहराते रहते थे कि ए रे जख्म जागे नहीं जशे, यानी इसका जो अर्थ है वो है यह जो घाव है वो कभी योग से नहीं भरेगा, यानी चाहे योग करो चाहे कोई दवा करो, ये जो जख्म है यानी जो ये घाव लगा है महादेव जी की मृत्यु का वो कभी नहीं भरेगा, वो हमेशा इसी तरह से ताज़ा रहेगा। बाद में सालों में प्यारेलाल जी से कुछ कहना होता और गांधी जी उनको बुलाते तो उस समय भी अनायास उनके मुंह से महादेव ही निकलता। अनायास होता है अचानक। अब लेखक यहाँ पर बताते हैं कि महादेव जी की मृत्यु के बाद भी सालों तक प्यारेलाल जी को जब गांधी जी कुछ कहना चाहते या प्यारेलाल जी को गांधी जी अगर बुलाना भी चाहते, लाल ना निकलकर महादेव ही निकलता था। यानी गांधी जी के मन में जो है महादेव जी इतने बसे हुए थे, उनके साथ रह रहकर जो है उन्होंने इतना अच्छा काम किया था कि गांधी जी के दिमाग में हमेशा महादेव जी ही चलते रहते थे। वो बुलाना किसी और को चाहते थे और वहाँ पर महादेव ही निकलता था, यानी उनके मुंह पर जो है हमेशा महादेव ही नाम लगा रहता था। आशा करते हैं कि आपको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और इस पाठ में महादेव जी की जो प्रतिभा दिखाई गई है, जो उनकी सत्यनिष्ठा दिखाई गई है, काम के प्रति उनकी लगन दिखाई गई है, उससे आप भी कुछ सीखेंगे, आप भी कुछ प्रेरणा लेंगे और अपने समय का सदुपयोग करेंगे और महादेव जी की तरह ही अपनी छाप जो है दूसरों के दिलो दिमाग पर बनाने की कोशिश करेंगे।